हेलो दोस्तों, speedy Bihar current affair july 2024 edition आ गया है, जो अपडेटेड है जनवरी 2023 से जुलाई 2024 तक। आज के क्लास में हम जनवरी और फरवरी 2024 का प्रमुख वन लाइनर को कवर करेंगे। मेरा नाम प्रियंका है और मेरे क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। जनवरी 2024 के प्रमुख वन लाइनर। पटना में प्रो कबड्डी लीग के दसवें सत्र का आयोजन होगा 26 से 31 जनवरी 2024 तक। 23 जनवरी 2024 को केंद्र सरकार द्वारा बिहार के दिवंगत पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत के किस नागरिक सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? भारत रत्न से सम्मान करने की घोषणा की गई है। 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बिहार के किस जिले की खो खो खिलाड़ी नसरीन शेख को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया है? अररिया जिला। 31 जनवरी 2024 को बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने नीतीश नामक डिवाइस लॉन्च किया है। 31 जनवरी 2024 को बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने नीतीश नामक डिवाइस लॉन्च किया है। इस डिवाइस का पूरा नाम है novel and intense technological intervention for saving human lives. 11 जनवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना में आयोजित बिहार इलेक्ट्रिक वाहन ईवी कॉन्क्लेव और एक्सपो के दौरान दो इलेक्ट्रिक कारों की खरीद की घोषणा की थी। यह कार्यक्रम आयोजित किया गया था विश्व संसाधन संस्थान और भारत और बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सहयोग से बिहार परिवहन विभाग द्वारा। 28 जनवरी 2024 को नीतीश कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया नौवीं बार।
24 से 28 जनवरी 2024 तक झारखंड में आयोजित 67 नेशनल स्कूल गेम्स 2023-24 के विश्व प्रतिस्पर्धा में बिहार के खिलाड़ियों ने कितने पदक जीते? दो रजत पदक और आठ कांस्य सहित कुल 10 पदक जीते हैं। 30 जनवरी 2024 को मुंगेर के पूर्व सांसद ब्रह्मानंद मंडल का निधन हो गया। वे किस पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? समता पार्टी। 22 जनवरी 2024 को बिहार राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जारी मतदाता सूची के अनुसार बिहार में मतदाताओं की संख्या कितनी हो गई है? सात करोड़ चौंसठ लाख तैंतीस हजार तीन सौ उनतीस संख्या हो गई है। 22 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा बिहार के किस बालक को कला एवं सांस्कृतिक श्रेणी में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किया गया? मोहम्मद हुसैन को। 25 जनवरी 2024 को केंद्र सरकार ने बिहार के बिंदेश्वर पाठक को सामाजिक क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए भारत के किस नागरिक सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की है? पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है। 25 जनवरी 2024 को केंद्र सरकार द्वारा बिहार के चंदेश्वर प्रसाद ठाकुर को मेडिसिन क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए भारत के किस नागरिक सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? पद्म भूषण पुरस्कार से। 22 जनवरी 2024 को केंद्र सरकार द्वारा बिहार के शांति देवी पासवान और शिवम पासवान, बिहार के शांति देवी पासवान और शिवम पासवान को पद्मश्री पुरस्कार देने की घोषणा की गई। वे संबंधित हैं मधुबनी या मिथिला पेंटिंग में गोदना शैली से। मधुबनी या मिथिला पेंटिंग में गोदना शैली से संबंधित हैं।
16 जनवरी 2024 को बिहार का ग्राम श्री किसान। 16 जनवरी 2024 को बिहार का Gram Shri Kisan private limited startup को बेस्ट महिला नेतृत्व वाली स्टार्टअप का पुरस्कार प्रदान किया गया। इस स्टार्टअप की संस्थापक कौन है? आस्था सिंह। 15 जनवरी 2024 को नीति आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार गरीबी रेखा से बाहर आने में बिहार का स्थान है दूसरा, तीन दशमलव सतहत्तर करोड़। 15 जनवरी 2024 को बिहार सरकार ने वायु प्रदूषण के स्रोतों की पहचान करने के लिए किस जिले में वास्तविक समय स्रोत विभाजन अध्ययन real time success apportionment study करने में निर्णय लिया है? मुजफ्फरपुर और गया जिले में। केंद्र सरकार द्वारा बिहार के टिकुली पेंटिंग कला को भीष्म पितामह माने जाने वाले अशोक कुमार विश्वास को कौन सा पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? पद्मश्री पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है। 17 जनवरी 2024 को बिहार सरकार ने स्वरोजगार के अवसर उत्पन्न करने के लिए 9.4 मिलियन से अधिक गरीब परिवारों में से प्रत्येक परिवार को कितनी धनराशि वित्त सहायता के रूप में प्रदान करने की मंजूरी दी है? दो लाख रुपए। 16 जनवरी 2024 को किस स्टार्टअप को बिहार का best startup of the year पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? 16 जनवरी 2024 को किस स्टार्टअप को बिहार का best startup of the year पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? मेडिवाइजर प्राइवेट लिमिटेड। फरवरी माह के प्रमुख वन लाइनर। 22 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भवन निर्माण विभाग एवं बिहार राज्य भवन निर्माण निगम द्वारा क्रियान्वित कितने रुपए करोड़ 242 योजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया?
22 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भवन निर्माण विभाग एवं बिहार राज्य भवन निर्माण निगम द्वारा क्रियान्वित कितने करोड़ का 242 योजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया? दो हज़ार आठ सौ छिहत्तर दशमलव तैंतालीस करोड़ का। तेरह फरवरी 2024 को केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने बेगूसराय जिले के बरौनी ब्लॉक के जिस ग्राम पंचायत में ऐतिहासिक पहल स्मार्ट ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत के डिजिटलीकरण की दिशा में क्रांति का उद्घाटन किया, वह है पपरौर ग्राम पंचायत। पपरौर ग्राम पंचायत। तेरह फरवरी 2024 को बिहार के वित्त मंत्री सम्राट चौधरी ने वित्त वर्ष 2024-25 के बजट पेश किया। दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ पच्चीस दशमलव बहत्तर करोड़ का। तेरह फरवरी 2024 को पेश किए गए बिहार बजट 2024-25 में सबसे अधिक फोकस किस पर किया गया है? तेरह फरवरी 2024 को पेश किए गए बिहार बजट 2024-25 में सबसे अधिक फोकस किस पर किया गया है? शिक्षा पर। 11 फरवरी 2024 को बिहार की प्रसिद्ध हिंदी एवं मैथिली साहित्यकार डॉक्टर उषा किरण खान का निधन हो गया। वह किस जिले से संबंधित है? दरभंगा जिले से संबंधित है। 8 से 11 फरवरी 2024 तक कृषि विभाग बिहार द्वारा सीआईआई के सहयोग से राज्य स्तरीय कृषि यांत्रिकरण मेला एग्रो बिहार 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? पटना में। 10 फरवरी 2024 को मुंबई में आयोजित आउटबाउंड टूरिज्म मार्ट OTM में बिहार पर्यटन को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? बेस्ट डिजाइन और डेकोरेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। 21 फरवरी 2024 को राज्यसभा के लिए बिहार से कितने प्रत्याशी निर, निर, निर्विरोध निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं? छह सदस्य। 21 फरवरी 2024 को राज्यसभा के लिए बिहार के कितने प्रत्याशी निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं? छह सदस्य। बिहार के इलेक्ट्रिक ऑटोमोटिव का ई व्हीकल के क्षेत्र में बेस्ट स्टार्टअप का पुरस्कार प्रदान किया गया। इस स्टार्टअप की कौन संस्थापक है? धीरज कुमार। 19 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कितनी पुलिस वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तीन सौ तिरासी पुलिस वाहनों को। 17 से 19 फरवरी 2024 तक बिहार के किस जिले में नागी पक्षी महोत्सव 2024 का आयोजन हुआ? जमुई जिले में। 6 से 16 फरवरी 6 से 16 फरवरी 2024 तक बिहार के किस जिले में खादी मेला सह उद्यमी बाजार का आयोजन किया गया? भागलपुर जिला में। 15 फरवरी 2024 को आठवीं sub junior national rugby sevens championship 2024 में बिहार की सब जूनियर लड़कों और लड़कियों की रग्बी टीम ने कौन सा पदक लगातार तीसरी बार जीता? स्वर्ण पदक। 15 फरवरी 2024 को आयुष मंत्रालय द्वारा सात राज्यों बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के आयुष विभागों से संबंधित मंत्रियों तथा अधिकारियों की क्षेत्रीय समीक्षा बैठक कहाँ आयोजित की गई? पटना में आयोजित की गई। bihar police मुख्यालय। bihar police मुख्यालय द्वारा गंभीर अपराध एवं अपराधियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कौन सा हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है? One four four three two one four four three two helpline number जारी किया गया है। 21 फरवरी 2024 को बिहार के किस बुनकर नेता का निधन हो गया? कमलेश्वर तांती का निधन हो गया है।
बिहार राज्य बिहार सरकार ने राज्य के विश्वविद्यालयों से संबंधित कॉलेजों एवं संचालित की जाने वाली किस कक्षाओं को 1 अप्रैल 2024 से बंद करने की घोषणा की है? इंटरमीडिएट प्लस टू कक्षाओं को। 15 फरवरी 2024 को केंद्रीय पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने बिहार के कल्लू घाट पर बने अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह का उद्घाटन किया, जो स्थित है सारण जिले में स्थित है। 12 फरवरी 2024 को बिहार में जनता दल यूनाइटेड गठबंधन सरकार ने कितने मतों से विश्वास प्रस्ताव जीता? एक सौ उनतीस मतों से। 6 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में बिहार इंटर्नशिप नीति को स्वीकृति प्रदान की गई। इस नीति के तहत कितनी छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी? दस हजार रुपये की छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। 5 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार लघु उद्यमी योजना का शुभारंभ किया, जिसके तहत लगभग चौरानवे लाख गरीब परिवारों को कितने रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी? दो से पाँच लाख रुपए की। 4 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना में Jayprabha Medanta super speciality hospital के कैंसर बोर्ड का उद्घाटन किया तथा आधुनिक मशीन का शुभारंभ किए। इस मशीन का नाम है Varian edge radiation machine. Varian edge radiation machine. 29 फरवरी 2024 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने विधान परिषद के सदस्य सह नेत्र रोग डॉक्टर विशेष राजवर्धन आज़ाद द्वारा लिखित पुस्तक का विमोचन किया गया, जिसका नाम है नीम का शहद। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने विधान परिषद के सदस्य सह नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर राज राजवर्धन आज़ाद द्वारा लिखित पुस्तक का विमोचन किया, जिसका नाम है नीम का शहद।
29 फरवरी 2024 को बिहार में माफियों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से किस विधेयक को विधानसभा में पारित किया गया? बिहार में माफियों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से किस विधेयक को विधानसभा में पारित किया गया? बिहार अपराध नियंत्रण विधेयक 2024। 28 फरवरी 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वर्ष 2022 और 2023 के लिए बिहार के पांच कलाकारों को किस पुरस्कार से सम्मानित किया है? संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया है। 24 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बेगूसराय जिले के किस धाम का 115 करोड़ की विभिन्न योजनाओं का लोकार्पण किया? सिमरिया धाम। 23 फरवरी 2024 को बिहार सरकार ने राज्य में स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? सिडबी के साथ स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के साथ समझौता किया है। बिहार में गरीब परिवारों को आर्थिक दशा सुधारने के लिए उद्योग विभाग ने कितनी धनराशि की स्वीकृति प्रदान की है? बारह सौ पचास रुपये। छब्बीस फरवरी 2024 को पूर्व मध्य रेलवे ईसीआर क्षेत्र के तहत बिहार में 33 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास और बहत्तर अन्य परियोजनाओं के निर्माण की वर्चुअल आधारशिला किसने रखी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। 25 फरवरी 2024 को केंद्र सरकार ने बिहार की जिस जल प्रबंधन परियोजना के लिए विश्व बैंक से ऋण हेतु राज्य सरकार के अनुरोध को मंजूरी दी है, वह है बिहार एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन परियोजना BIWRM।
4 फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहाँ में बापू टावर का उद्घाटन किया? 4 फरवरी 2024 को नीतीश कुमार ने कहाँ में बापू टावर का उद्घाटन किया? गर्दनीबाग पटना में। हिमाचल क्षेत्र में पाई जाने वाली गोरल नामक स्तनधारी वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में देखा गया। हिमाचल क्षेत्र में पाई जाने वाली गोरल नामक स्तनधारी वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में देखा गया। इस गोरल का वैज्ञानिक नाम है नेमोरहेडस। नेमोरहेडस गोरल का वैज्ञानिक नाम है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं किसी नए टॉपिक के साथ अगली क्लास में। जय हिंद, थैंक यू।